जानकिर चापा जिले के हसाओद में दो दिवसिया गुरु खासी दास जेनती कारकरम बड़े ही धुमधाम से मनाया गया। सोभा यात्रा तहसील परिसर से थाना चौंक, मिलंग चौंक, बजार चौंक, बस इस्टेन, बजरंग चौंक होते हुए सास्किया महा विद्यालाय के पास जैद खाम से महमाया मंदिर प्रमुक चौंक चौराहों से होकर धमनी हसाओद, भाठा पारा होते हुए कारकरम पर समाज के सभी वर्गों के लोग बड़ी संख्या में कारकरम इस्थल में कत्रित होकर एक रूपता का परिचय दिया, सोभा यात्रा में आकरसक रूप से गिरोत पूरी जैद खाम की मनमोहग ज्हांकी बनाई गई थी, महीं डीजे के धुन पर भक्ति मैं संगीत में करते रहे, सोभा यात्रा के बाद सामूही भोज भंडारा हुआ एवं प्रथम रात्री में सांस्कृतिक कारकरम वपंथी नृद्य स्थानिय कलकारों एवं इस्कूल महाविद्यालय के बच्चों ने एक से बढ़कर एक प्रस्तूती दी, महीं दूतिय रात्री में सुप् राम कुमार यादव, प्रेम चन्द जायसी एवं सुरेंद्र भारगाव ब्लॉग कॉंग्रेस केमिटी अध्यक्षे हसोत परिक्षेत्र सामिल हुए हसोत में प्रति वर्स भव्यरूप से बाबा बुर्गासितात की जहनती मनाई जाती है और यह लगातार पाज़वा वर्स था जहां तक सुनने में आया है कि हसोत की जहनती पिछले 2014 सम्म बनाते आ रहे हैं जो सत्तीगर में तीसरा इस्थान रखता है इस बार का इतनी भव्यता थी इतनी बड़ी रहली थी और पूरे 40-50 गाओं के लोगों का हुजुम उमर परा था इसे देखते हुए ऐसा लगता है कि इस बार यहां हसोत की जहनती प्रदेश में जूती इस्थान रहा और यहां जीला इस्तरी हम काईकरम रखते हैं लेकिन नहीं कि इस प्रदेश में वायने रखता है प्रदेश में इस थान ड़कता है इस वरसे सपनाम संदेश यात्रा मुख्य जय इस ताम से परिशर से निकाल कर गाओं के चार प्रचा चार-प्र और जय सम्हें वहां करते हुए विसाल जुलूस निकाली गई यहां जयनती को जिए इन्ति को मनाने के पिछे हवा दो करण है एक तो बाबा जी की संदेशों को दूर दूर तक पहुंचाना क्योंकि बाबा जी कि संदेश वैज्ञानिक वैज्ञानिक्ता से प्रपून है जो समाचि सिधार की दिसा में बड़ा-बबड़ा यवद्दान है जैसे जुआ ह वाज सुधार की दिशा में एक ततस्त दज्यानिक प्रमार है। यहां दो दिवसी कारिक्रम गुरुघासी दास जयनती के रूप में हुआ था। इसकी रूप रेखाया है कि दो दिन का हम इस कारिक्रम में भागीदारी दिये थे। जिसमें प्रथम दिवस में रंगोली का कारिक्रम रखा गया था। और ऐसा प्रतीत हुआ कि हमारी रेली जो है 15-20 किलो मेटर के बीच में हुई। उसके बाद में रातरी जब साम को सतनाम संदेश यातरा के बाद जब हम वापस आते हैं तो यह रेली में सामिल जितने भी लोग माता बहने उपस्थित रहते हैं। उनके लिए सामुहिक भोज भंडारा का आयोजन किया गया था। उसके बाद अगले दिवस में सतनाम संदेश यातरा को लोगों के माधहम से कई रूपों में संगीत के माधहम से कई प्रस्तूती के माधहम से लोगों तक पहुचाया गया और जब रात्री भी तो हमारे रायपूर से आये बड़े कलाकार यस्वन सतनामी जी के दुबारा लोगों में एक मनुरंजन बहुत जोड़दार और हर्शोल लास के साथ इस्थापित हुआ और चंदरपूर विधायक सम्मानी रामकुमार यादव जी और बिलाईगर विधायक सम्मानी चंद्रदेवराय जी का आगमन हुआ था जिन्होंने बाबाजी के संदेशों को लोगों तक पहुचाया हसाउस से देवेंदर निराला की रिपोर्ट ACN20